मैं ये जानना चाहती हूँ और जनता भी ये जानना चाहेगी कि आम आदमी पार्टी ने अपने कार्यकाल में कितने नए स्कूल बनवाए हैं।
नहीं, ये मेरी नॉलेज में नहीं है, क्योंकि मैं तो एमसीडी में हूँ। सीएम और PM में कोई फर्क नहीं होता, दायरा ही बड़ा होता, लेकिन काम के लिए बराबर है। सीएम जो काम कर सकता वही प्रधानमंत्री कर सकता है। और ये पढ़ा लिखा आदमी है, ये PM बनेगा तो PM भी अच्छा काम करेगा। बच्चे बच्चे की जबान पर manish sisodia है और वो जो है एक साल से भाजपा लग रही थी उनके पीछे, वो कहीं भी नहीं फंसा पाए। ये समझो जेल में manish sisodia नहीं, दिल्ली को जेल में डाल दिया, दिल्ली के बच्चों को भविष्य खराब कर दिया। वो काफ़ी हद तक हमने कम से कम 10 से 12 बोर हमने तुगलकाबाद एक्सटेंशन में 12 बोर हो चुके हैं और कम से कम 8 से 10 गलियों में काम सीवर लाइन के चल रहे हैं जटने का।
तो क्या हम तो ये तो सीधे सीधे इशारा हो गया कि पढ़ा लिखा PM होना चाहिए, यानी कि केजरीवाल पढ़े लिखे हैं तो उनको PM बना देना चाहिए।
सटीक खबरों का सीधा असर। आप देख रहे हैं ncr samachar.
नमस्कार, मैं नमिता चौहान और आप देख रहे हैं ncr samachar। इस वक्त हमारे साथ ncr samachar के स्टूडियो में मौजूद हैं संगम विहार तुगलकाबाद के निगम पार्षद वार्ड 170 के चौधरी भागवीर जी। तो पहले मैं आपका स्वागत करना चाहूंगी हमारे ncr samachar के स्टूडियो में, हमारे ncr samachar के चैनल पर आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आप।
अभी हाल फिलहाल में ही चुनाव हुए थे और इन्होंने भारी बहुमत से चुनाव जीता और इन्होंने जो वादे किए थे, उम्मीद है कि जनता वादों से खुश होगी क्योंकि ये अपने काम बेहतर तरीके से कर रहे हैं। आम आदमी पार्टी पर कई सवाल उठ रहे हैं और आम आदमी पार्टी से ये हैं और इन्होंने पिछली पार्टी में भी काफ़ी बेहतर काम किया, आम आदमी पार्टी में भी इन्हों-, इनके जो वादे हैं वो काफ़ी बेहतर साबित हो रहे हैं, इनके काम काफ़ी बेहतर साबित हो रहे हैं, जनता काफ़ी खुश नजर आ रही है। तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि आपने जो वादे किए थे उनमें से कितने काम आपने कर दिए?
देखो, सच तो यह है कि अभी भी हमें फंड नहीं मिला है और हमारा 4 महीने हो गया है, उसमें अभी तक झगड़ा होता चला गया। अभी हमारा मेयर और डिप्टी मेयर बना है, उसके बाद कोई चुनाव और नहीं हुआ है। अब इस महीने से हमारा फंड चालू होगा और उसमें साफ़ सफाई तो हम उसी दिन से लगे हुए हैं। और एमएलए का फंड जो था वो काफ़ी हद तक हमने कम से कम 10 से 12 बोर हमने तुगलकाबाद एक्सटेंशन में 12 बोर हो चुके हैं और कम से कम 8 से 10 गलियों में काम सीवर लाइन के चल रहे हैं। जब से हम दोनों साथ में आए हैं तो काफ़ी काम हमारे जो पेंडिंग पड़े थे, जो पूनम भाटी के टाइम सब रुके हुए थे, वो अब सब काम चालू हो गए हैं। आज 10 से 12 गली तो आज की डेट में सीवर लाइन की चालू हैं।
तो, अ, मैं एक सवाल आपसे पूछना चाहूँगी, छोटा सा सवाल है। आपने जो पिछली पार्टी में काम किए, क्या उसको देखकर आपको वोट मिला है या आपकी नई पार्टी को देखकर आपको वोट मिला है जनता का? इस पर जवाब जानना चाहूंगी आप।
देखो, मैं 2002 में पार्षद बना कांग्रेस पार्टी से, उसके बाद ये लेडी सीट होगी। 3 बार मेरी मिसेज यहाँ से पार्षद का इलेक्शन लड़ी, एक बार जीती, 2 हारी।
तो यहाँ हमारा रूटीन रहा, एक बार हम जीते, एक बार हारे, एक बार जीते। पांचवी बार जो चुनाव हुआ जब से अब तक एक हम हारे एक जीते। अब का जो चुनाव था, देखो एक बार तो कोई भी जीत जाता है, लेकिन दोबारा जीतना वो जीतेगा जो क्षेत्र में काम करेगा, और जो काम ना करे उसे क्षेत्र नहीं चुनेगा। कहीं भी कोई एमएलए हो, एमपी हो, जो काम करता है उसे तो चुनते हैं पब्लिक। तो मैंने काम करे हैं, मैंने तुगलकाबाद के इतने रोड कमर्शियल पास करे हैं, पूरी दिल्ली में एक कलानी के किसी पूरी दिल्ली में नहीं होंगे जितने मैंने यहाँ रोड कमर्शियल पास। जिस रोड पर आप बैठे हो ये कमर्शियल पास है, ये मेरे टाइम का 2002 के पीरियड में मैंने पास कराया। ये रविदास, ये ओखला रोड बोलते हैं, ये एक जंग जगदम्बा रोड है, एक से और तेरह नंबर तक तुगलकाबाद आरजेड की गली, ये मिक्स लैंड में पास कराई है। मैंने इतने रोड पास कराए हैं अपने टाइम में, उस करके लोग मुझे आज भी चाहते, कुछ लोगों की अपनी चाहत थी और कुछ पा, पार्टी का मुझे संबल जो है वो अच्छा था। आज के टाइम झाड़ू का बहुत अच्छा नाम था। मैं आज कहूँ टोटल मेरा ही सिरे जाता नहीं, ये केजरीवाल को भी सिरे जाता, क्योंकि पार्टी का सिरे सबसे ज़्यादा था।
अच्छा, एक आज चिट्ठी आज वायरल हो रही है manish sisodia जी की, जो दे जिन्होंने जेल से बैठ करके ये देश के नाम चिट्ठी लिखी है कि देश के PM का पढ़ा लिखा होना बेहद ज़रूरी है, बेहद आवश्यक है। इस पर आपका क्या कहना है?
देखो, प्रधानमंत्री पढ़ा लिखा बहुत ज़रूरी है। हमारा प्रधानमंत्री बाहर जाते हैं, विदेशों में जाते हैं, और हमारा प्रधानमंत्री पढ़ा लिखा ना होए तो उसका पूरे देश को फर्क पड़ेगा। कोई भी एमएलए पार्षद अनपढ़ चल सकता है, लेकिन जो PM है वो पढ़ा लिखा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारा PM को बाहर हर देश में जाना होगा और हमारा PM पढ़ा लिखा नहीं हो हमारे देश का तो पूरे देश की बेइज्जती है उसमें। PM कहीं का भी हो, कोई भी हो, पढ़ा लिखा होना चाहिए।
अच्छा, आम आदमी पार्टी के संजय सिंह अभी बयान दे रहे थे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उन्होंने कहा कि जो भाजपा पार्टी है वो अनपढ़ों का जमात है। तो मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आम आदमी पार्टी में जब पढ़े लिखे नेता भ्रष्टाचार करेंगे तो बेहतर है कि भाजपा अनपढ़ है?
देखो, वो तो संजय सिंह का बयान था, लेकिन manish sisodia जी एक बहुत पढ़े लिखे आदमी हैं और उन्होंने जो दिल्ली में काम करा है शायद कोई कर पाएगा। जितने शिक्षा पे उन्होंने काम करा है दिल्ली में अभी तक किसी ने नहीं काम करा। आज किसी स्कूल में जाके देखो, बच्चे बच्चे की जबान पे manish sisodia है और वो जो है एक साल से भाजपा लग रही थी उनके पीछे, वो कहीं भी नहीं फंसा पाए। लास्ट में एक वो गांव से लेके गांव से जुड़े हुए हैं, गांव से दिल्ली से यारे प्यारे सब जगह पूरी टीम ने खंगाल दिया। सीबीआई उन्होंने लगाई, ईडी ने उन्होंने लगाई, आज उन्होंने को ज़बरदस्ती एक जेल में बैठा रखा। अभी ये आरोप सिद्ध नहीं हुआ अक भाई इसने करा जुल्म क्या है।
पब्लिक में कोई मैसेज नहीं है, आप भी पढ़े लिखे आदमी, आप देख लो, पब्लिक में मैसेज है अक उसने इतनी बड़ी डकैती करी, उतना बड़ा घपला करा, अभी तक कोई सामने नहीं आया। अब ये क्या करेंगे, ये भाजपा जो सेंटर सरकार का फायदा उठा के और एक मनीष सिसोदिया पढ़े लिखा आदमी को, शरीफ आदमी को उन्होंने जेल में डाल दिया। ये समझो जेल में मनीष सिसोदिया नहीं, दिल्ली को जेल में डाल दिया, दिल्ली के बच्चों को भविष्य खराब कर दिया।
तो क्या हम ये मान लें कि देखिए मनीष सिसोदिया जैसे ही अरेस्ट हुए वैसे ही उन्होंने इस्तीफा दे दिया आम आदमी पार्टी से, तो क्या हम ये मान लें कि आम आदमी पार्टी एक कमजोर पार्टी है, वो अपने नेताओं को बचा नहीं सकती या उनको जमानत नहीं दिला सकती या उनको रिहा नहीं करा सकती है?
देखो, एक प्रावधान है, यदि कोई जेल में चला जाता है तो स्वभाव की बात है उसको इस्तीफा देना होगा, और यदि नहीं देते हैं तो पार्टी, दूसरी पार्टी सत्ताधारी जो बैठी है वो दिन पे दिन आए दिन कोई ना धरना प्रदर्शन फ्री फंड का। इसलिए संविधान की कदर करते हुए उन्होंने अपने आप इस्तीफा दिया।
अच्छा, तो सत्येंद्र जैन की बात करते हैं, वो तो काफ़ी समय से जेल में थे, तो उन्होंने इतना इंतजार क्यों किया कि मनीष जी आएंगे तभी हम इस्तीफा देंगे? वो तो पहले भी दे सकते थे।
देखो, न सत्येंद्र जैन पे अभी तक कोई सिद्ध हुआ, लेकिन मनीष सिसोदिया की अपनी सोच थी। उन्होंने आते ही जैसे उन्होंने जेल का प्रावधान करा, उसने कहा पहले इस्तीफा लो, उन्होंने इस्तीफा दिया, उनके साथ ही सत्येंद्र जैन ने भी इस्तीफा दे दिया। तो ये कि जो आज कानून है, जो आज से नहीं बाबा भीमराव अंबेडकर के टाइम का कानून बनाया हुआ, उसी के तहत उन्होंने इस्तीफा दिया है।
संजय सिंह का कहना है कि भाजपा ने साठ हजार सरकारी स्कूल बंद करवा दिए। मैं ये जानना चाहती हूँ और जनता भी ये जानना चाहेगी कि आम आदमी पार्टी ने अपने कार्यकाल में कितने नए स्कूल बनवाए हैं? मरम्मत से हटकर बात कीजिएगा, कितने नए स्कूल हुए हैं?
नहीं, ये मेरी नॉलेज में नहीं है, क्योंकि मैं तो एमसीडी में हूँ और एमसीडी में जिसके सामने हम बैठे हैं, ये 2002 के पीरियड में सात तक मैंने बनवाया। उसके बाद हमारी मिसिज आई तो आपने बारह नंबर गली के सामने दो स्कूल जो बने हुए हैं उन पे बोर्ड भी लग रहा हमारी मिसिज का, आज भी लग रहा, वो हमने बनवाए हैं। अब जो दिल्ली सरकार के काम है वो दिल्ली सरकार के संजय सिंह, वो दिल्ली सरकार के जो एमएलए हैं वो अच्छी तरह बेहतर बता सकते हैं।
चलिए, आम आदमी पार्टी जो है इस वक्त उत्तर प्रदेश के निकाय चुनाव की तैयारी कर रही है और ये दावा किया जा रहा है कि आम आदमी पार्टी वहां पर जीतेगी भी। यही दावा गुजरात में भी हुआ था और यही दावा दिल्ली में भी हुआ था। दिल्ली में भी हमने देखा क्या नतीजा आया है, क्योंकि देख लीजिए आपके सामने भी नतीजे हैं और आप भी जानते हैं कि आम आदमी पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिली थी, यानी कि जो सीटें हैं सौ सीटें भाजपा के पास भी गई थी। तो हम ये नहीं कह सकते कि दिल्ली की जनता ने पूरी तरह से आम आदमी पार्टी को सपोर्ट किया था। गुजरात में भी दावे हुए थे कि गुजरात में आम आदमी पार्टी जरूर जीतेगी, लेकिन दो सीटें ही हासिल हुई।
जीत नहीं पाई, करीब तीन लाख जनता ने ही वोट दिया था आम आदमी पार्टी को। अब उत्तर प्रदेश में फिर यही दावा किया जा रहा है, क्या लगता है कितनी सीटें हासिल होगी आम आदमी पार्टी को?
देखो, हमारी पार्टी नई आई है और नई पार्टी जो है अपना हर जगह अपनी छाप छोड़ रही है, मेहनत कर रही है। और हम वो ये कहने लगे कि हम तो किसी फील्ड में नहीं है, तो उन्होंने कौन पूछेगा। आज गुजरात में दो हमारा खाता तक खुल गया, जब वहाँ खाता भी नहीं था, जहाँ कोई जानता नहीं था कि आम आदमी है कौन, हमारा खाता तो खुला। पंजाब में हमारे एक दो एमपी तो आए थे, फिर कुछ सीट आई, आज पंजाब में बहुमत से आई है, आपके सामने आई है बहुमत से। तो ऐसी एक से दो होगी। अब आगे को प्रयास कर रही है पार्टी, कहीं ना कहीं तो फिर कोई बड़ी स्टेट में नहीं आएगी तो छोटी में मिलेगा, मिलेगा जरूर यदि प्रयास करती रहेगी तो।
अच्छा, लोकसभा के चुनाव भी आने वाले हैं और इस बात का अनुमान लगाया जा रहा है कि एक बार फिर से अरविंद केजरीवाल लोकसभा के चुनाव में तैयारी करेंगे और कोशिश करेंगे कि उन्हें प्रधानमंत्री की कुर्सी दे दी जाए, जनता उन्हें प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठा दे। तो क्या लगता है आपको कि वो प्रधानमंत्री बनने के काबिल इस वक्त है? क्योंकि अभी अभी आपने कहा कि हमारी पार्टी एक नई पार्टी है और किसी भी नई पार्टी के जो मुख्य हैं उनको इतनी जल्दी प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठने का सपना देखना, क्या ये सही है आपके मुताबिक? आपके जवाब के अकॉर्डिंग ही मैं सवाल कर रही हूँ।
देखो, ये जानता था कोई आम आदमी पार्टी दिल्ली में आ जाएगी? जानता था कोई? ये सोचते थे तो कुछ भी नहीं है, ये चार दिन की चांदनी है। आज दिल्ली में आई, तीसरी बार आई, तो ये समझ सकता पढ़ा लिखा आदमी है, चलाने लायक काबिल है, दिल्ली को चला रहा। सीएम और पीएम में कोई फर्क नहीं होता, दायरा ही बड़ा होता, लेकिन काम के लिए बराबर है। सीएम जो काम कर सकता वही प्रधानमंत्री कर सकता है। और ये पढ़ा लिखा आदमी है, ये पीएम बनेगा तो पीएम भी अच्छा काम करेगा।
वैसे देखा जाए तो पूरे भारत में कई सीएम हैं, आप भी मानते हैं, हर जगह है, लेकिन केवल केजरीवाल को छोड़कर कोई भी प्रधानमंत्री की डिग्री के लिए सवाल नहीं उठा रहा है। ज़रूरी नहीं है कि वो आम आदमी पार्टी से नहीं है इसलिए नहीं उठा रहे हैं, सवाल वो भी उठा सकते हैं क्योंकि और भी विपक्षी दल के हैं। तो केवल केजरीवाल ही प्रधानमंत्री की डिग्री के पीछे क्यों पड़े हैं?
नहीं, केजरीवाल नहीं, कांग्रेस ने भी उठाया, ममता बनर्जी ने भी उठाया।
वायरल तो सिर्फ केजरीवाल के बयान ही हो रहे हैं।
देखो, केजरीवाल सेंटर दिल्ली में बैठा है, उसकी बात को हर आदमी ध्यान में रखेगा। केजरीवाल तो सिरे से कह रहा है।
हम, हम ये मान लें कि आम आदमी पार्टी जो है वो सेंट्रल में है, दिल्ली में बैठी हुई है और दिल्ली में पूरी तरह से उनको आज़ादी नहीं दी गई है, क्योंकि कहीं ना कहीं भाजपा का अभी भी यहाँ पर कोई ना कोई शासन चल रहा है और उन पर कह सकते हैं कि भाजपा का सिकंजा है आम आदमी पार्टी पर, पूरी तरह से छूट नहीं दी गई आम आदमी पार्टी को, इसीलिए अरविंद केजरीवाल जानबूझकर प्रधानमंत्री की डिग्री पर बार बार सवाल उठा रहे हैं।
देखो, ऐसा नहीं है, यदि वो किसी पर सवाल उठाते हैं, आपने देखा स्मृति ईरानी कितनी बोलती थी, तो उसी बात को, और वो डिग्री उसकी कितनी मिली? जीरो। जिसको मंत्री बना रखा था और कितनी पढ़ी लिखी बात करा, शिक्षा मंत्री उसे बना रखा था, जब उसकी डिग्री खंगाली गई तो वो बारहवीं पास लिखड़ी थी साथ। और ऐसी प्रधानमंत्री पढ़ा लिखा होना चाहिए। केजरीवाल जी का कहना है भाई कम से कम पीएम पढ़ा लिखा होना चाहिए देश का।
इस बात पर सवाल उठाएंगे और जब बीजेपी उन पर सवाल उठाएगी तो उसका भी हक बनता है ना उससे पूछने का।
तो ये तो सीधे सीधे इशारा हो गया कि पढ़ा लिखा PM होना चाहिए, यानी कि केजरीवाल पढ़े लिखे हैं तो उनको PM बना देना चाहिए।
देखो, आज नहीं तो कल प्रयास तो जरूर होगा, और बनना ना बनना ये कुछ काम ऐसे हैं जो ईश्वर के अधीन भी होते हैं, लेकिन प्रयास में कोई कमी नहीं छोड़ रहे वो।
चलिए, जनता के लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं आप, एक आखिरी बार बोल दीजिए।
जनता के एक जनता जनार्दन है, और जनता ने हमें दिल्ली में एमसीडी में सत्ता में दिया, 134 सीट हमें दिए, फुल बहुमत में हम दिल्ली में, और हमारी पंजाब में फुल बहुमत में, दिल्ली में फुल बहुमत में, और आने वाला समय हर स्टेट में जो हमारा प्रयास है वो हर स्टेट में पूरा मैसेज दे रहे हैं। आना ना आना तो ये तो पब्लिक का ऊपर है, लेकिन प्रयास हमारी पार्टी पूरा कर रही है।
चलिए, इनकी बातें आपने सुन ली, जनता के लिए इनका मैसेज भी आपने सुन लिया। तो इनका यही कहना है कि जनता ने इनके काम को देखते हुए इनको वोट दिया है, ना कि इनकी पार्टी को देखते हुए। और पिछले कई सालों से ये जनता के लिए बेहतर काम करते आए हैं, तो हम भी यही उम्मीद करते हैं कि आने वाले कल में भी इनके काम जनता के लिए बेहतर साबित होंगे। धन्यवाद।